नमस्कार आप सभी का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल मैं स्विन धर्मेश्ट पर एवरेज की छे क्लास से सोच चुकी थी आज है एवरेज की साथवी क्लास यानि की एवरेज पार्ट सेवन जो भी कोर्शन्स मैंने अभी तक आपको करवाए हैं वो प्रिवियस एर में आ आप लोगों को बताई हुई है आप से यही अनुरोध है कि निरंतर्क वीडियो को देखते रहिए क्लास ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक अपने सेयर करिए चैनल को सब्सक्राइब परवाई है ताकि वो लोग भी कोर्शन्स को इंजॉय कर सकें को प्रियास कर सकें अच की क्लास जिसका पहला कोश्तन लगातार पांच प्राकृतिक संख्याओं का उसत 26 है यदि अगली चार संख्याओं को जोड़ दिया जाए तो उसत पर क्या प्रभाव पड़ेगा लगातार पांच प्राकृतिक संख्या है नेचरल नंबर जिनका उसत 26 है यदि अगली चार संख्याँ को जोड़ दिया जाए तो असत पर क्या प्रभाव पड़ेगा कुछ नहीं है इस question में देखिए आप जानते हैं पांच प्राक्रितिक संख्याँ है औसर तो आप जानते हैं चप्विस है प्राक्रितिक संख्याँ है अगले संख्या 28-27 होगी फिर 28 होगी इसके पह बीच का जो अंतर है वो क्या है? शमान है. तो आप इसमें क्या लगा सकते हैं? फर्स्ट नमबर प्लस लाश्ट नमबर बाइटू यानि कि चौविस प्लस अठाइस बाइटू बावन बटे दो यानि कि चब्विस अब इसमें बोला गया है यदि चार संख्याओं को जोड दिया जाए तो आश्ट पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अगली चार संख्याओं आप जानते हैं 29 30 31 32 29, 30, 31, 32 यही अगली चार संख्याओं होंगी? बताएए कोई बेटाउट अब अगली चार संख्याओं इसमें जुड़ गई तो टोटल संख्याओं जो होगे हमारे पास वो कितनी होगे? 9 होगे पहली चार अटाएँगे आखरी की चार अटाएँगे बीच का जो नंबर होगा भाई क्या होगा? 28 क्या होगा? नया उसत होगा बताइए कोई भी डाउट बढ़ना आप निकाल के देख लीजे फर्ष्ट प्लस लाष्ट बाई टू लगाके 24 प्लस 32 बटे दो बराबर 28 क्लियर? क्यों? क्योंकि इनके बीच का अनता समान है और जब यह अनता समान होता है तो हम फर्ष्ट नंबर प्लस लाष्ट नंबर बाई टू कर देते हैं एवरेज क्लियर दियेगे प्रिणामों का योग बटे प्रिणामों की संख है तो ओसत क्या गया? 28 अब यहां देखिए ओर्ड एवरेज 26 निउ एवरेज 28 हो गया पूछा गया है कि ओसत पर क्या प्रभाव पड़ेगा तो ओसत में 2 की वरद्धी हो यह हमारा क्या अंसर है 2 की वरद्धी ओसत पर क्या प्रभाव पड़ा? ओसत 2 बढ़ गया यानि कि ओसत क्या हुआ? दो इंक्रीज हुआ उसर पे दो की विर्द्धी हुए समझा है सवाल? कोई भी दिक्कत? आप डिरेक्ट देखते हैं अंसर बता देंगे सिर्फ समझाने के लिए इतना प्रोसेस कर रहा हुआ है वहना आप खुदी देंद जाएंगी 26 से 4 संके हैं चार का अधा 2 होता है 2 आट कर देना है 2 की विर्द्धी हुगी अगर नया औसट पूछा जाएगा 28 आंसर हो जाएगा क्या प्रभाव पढ़ा है तो 2 की विर्द्धी हो गई है ये आप कड सकते हैं अंसर क्या होगा? 2 की विर्द्धी हुई औसत पर क्या प्रभा पड़ा तो औसत दो बढ़ गया सहाज मैं है नोट कर लिए इस स्वाल को मन हो तो स्क्रीन स्वाल ले लिए बढ़ना नोट कर लिए देखिए अगला कोशन आपके सामने देखिए अगला कोशन लगातार पांच धनपुर्ण संख्या को जोड दिया जाए तो सभी संख्याओं को ओसत क्या होता पांच बांच दस इस बताइए किसी का और सट अगर रहने उसमें पांच संख्या इंगली जोड़े जी माली जिए 1-2-3-4-5 जोड़े कि संवया कि तनी जोड़े पांच जोड़े लिए वहाँ पे देखे चार जोड़े थे तो दू का प्रभाव पड़ाता है यानि दो की वृद्धिवति यहाँ पे पांच संख्या जोड़ रहे हैं तो कितने की वृद्धि हो जाएगी वह सत्मा जली बताइए अब यहाँ आप देखेंगे की काएंगे सर ये इसका योग छे बताइदो यानि तीन की वृद्धि यह पहली पांच संख्या नहीं है ये इनके आगे की पांच संख्या मैंने एड़ किये हैं तो तीन की वृद्धि नहीं होगी वृद्धि होगी पांच बताइदो यानि की में देख रहे थे कि जब चार संख्या हैं हमने जोड़ी थी तो औस दो इंक्रीज हुआ था तो यहां पर किसी का औस अगर एन है तो उसमें अगले की पांच संख्या हैं जोड़ेंगे जैसे माले एन प्लस वन जोड़ दे पांच संख्या है एक दू तीन चार एन प्लस टन ऐसे संख्या आगे क्या होंगे जोड़ेंगे यह तो इन प्लस वाइफ ही होगा बदाएए यह क्या होगा एन प्लस वाइफ यहां पर बीच में एन होगा देखे आउसाप एन है अच्छेश देख लिजिए समझा रहे हैं मढ़ना इस कुर्शन में कुछ था नहीं डाइग के प्रद्द्धे होगी पांच संख्या है जोड़नी ती लेकिन कुछ है कलाकार जो नहीं समझ रहरेंगे अब यहाँ N-2, N-1 होगा, ठीक, यह माल लिए संख्या, 1, 2, 3, 4, 5, something ऐसे माल लिए, तो यह अगर 3 है, तो 3 में 1 घटाएंगे, तो 2 हो जाएगा, 3 में 2 घटाएंगे, तो 1 घटाएंगे, यहाँ क्या हो जाएगा, N-1, N-2, N-3, N-4, N-5, 5, कितनी एड़ करनी थे भाई, 1, 3, N-6, N-7, पांच एड़ होगे हैं कि नहीं, बताएगे, इसको आउसद कितना था, N था, तो अगले 5 हैंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 5, जोड दी जाए, देखिए, पांच N हो जाएगा, प्लस, 5, 4, 9, 3, 12, 12, 12, 16, 18, 18 और साथ, 25, बते, पांच, पांच नहीं, सारी, 10 हो जाएगा, क्यों, क्योंकि संख्या अब कितनी हो गई, 10 हो गई, पांच कॉमल लेंगे, तो N प्लस क्या बचाएगा, 5 बचाएगा, अब 10 बचाएगा, 1 अपांट 2 हो जाएगा, अब N प्लस 5, N बाइट 2, तो यहां क्या हो जाएगा, 2.5 आएगा और इतनी की ही क्या होगी वरध्धी होगी 2.5 की ही क्या होगी वरध्धी होगी बताईए कोई भी doubt हुआ इसमें कि नहीं 2, 2, 4, 5 इसके बीच में जो आएगा वही अपना क्या होगा average होगा ये 5 संख्या है ये इधर 5 संख्या है and plus 2.5 ही क्या होगा और सथ होगा without इसमें बताईए बढ़ते हैं अपने अगले कुशन के दरफ देखते हैं आप लोग बता सकते थे कि ना प्रवर्थि ना एनोटी ना डेर्ड की वरध्धी आंसर क्या होगा 2.5 की वरध्धी होगी कोई भी डाउट बताईए दोस्तों बोलिए कोई भी डाउट इतने में देखें अगला स्वार्थ पांच लगाता है विसम संख्याओं का ओसत के है यदि तीन विसम संख्याओं सामिल की जाएं तो नया ओसत क्या होगा तो नया ओसत पराने ओसत से कितना दिखो अब यहां देखिए आप लोग दिमाग लगाएंगे इसमें तीन जूड़ी जा रही हैं संख्याओं तो 1.5 यादि डेड़ का क्या हो जाएगा? नया ओसत बड़ जाएगा ऐसा नहीं है यह क्यूंकि विसम संख्याओं है या फिर इसकी जगाएं संख्याओं भी होती तो भी ऐसा नहीं होता वो केवल लगातार संख्याओं में हो सकता है देखे क्या होगा बहुत प्यार से समझाएंगे ये मालीजे के है और सथ विसम संख्याओं आप जानते हैं कि दो-दो के अंतर पर उपती है ये के माइनस दो होगी ये के माइनस चार ये के प्लस दो होगी ये k प्लस 4 होगी कैसे ये मा लिजे 3 एक है ये 3 है ये 5 ठीक तो ये 7 होगी ये 9 होगी साज मा रहा है अब इसमें 3 संख्या जोड़नी है तो क्या जोड़नेंगे k प्लस 6 k प्लस 8 k प्लस 10 इतनी 3 संख्या क्या हो जाएंगे जुड़नेंगे आप देख रहे हैं कि संख्या मा लिजे जुड़ भी जाए तो जो इनके बीच का जो अंतर है वो क्या होगा समान होगा तो आप इसमें भी आप लगा सकते हैं फर्स्ट नमबर प्लस लाश्ट नमबर पाइट टू ये 2 के प्लस 6 पाइट टू हो जाएगा 2 common आ जाएगा k प्लस 3 आ जाएगा पटे दो यानि की k प्लस 3 ओसत में जो विर्द्धी होई वो कितने की होई पहले ओसत k था तो ओसत में क्या विर्द्धी होई तीन की हुई तो नया उसत पुराने उसत से कितना अधिक होगा तो तीन अधिक होगा कितना अधिक होगा कोई भी डाउट वहना आप यहीं पे देख सकते हैं कि पुराना उसत कितना था पांच था अगर संख्याओं में हम माने तो पुराना ओस्प कितना था 5 था अब 5 संग्याय थी 3,8 हो गए तो दो, दो, चार इन दोनों की बीच का जो नंबर होगा वही ओस्प ओगा और यहां कितना हाएगा 8 है तो 5 से 8 कितना अधिक है तो 3 अधिक है तो answer क्या होना चाहिए था 3, sun में आ prohib matters बेसम और सम में उतना ही बढ़ेगा जितना की संख्याएं जोड़ी या घटाए जा रही होंगी बताईए कोई भी डाउर इतने में बहुत अच्छे से समझाने की कोशिस कर रहे हैं इतना ना धीरे पढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं नोट कर लीज़े इस सवाल को इस स्क्रीन सौड ले लीज़े बढ़ते हैं फिर अपने अगले कोशिन की तरफ जो कि आपके सामने ये रहा दिखिए इस सवाल को एक्स और वाई जेड का ओसर 43 है एक्स ओसर से जितना अधिक है वाई औसस से उत्रा कम है तो जड का मान क्या होगा बेहद सरल कोशन बस लेंगवज ससाने वाली आदत हमेशा ससी वालों की बेहद बेहद सरल कोशन देखी क्या होगा आप दिमाग लगा रहा हूं कि सर एक्स वाई जेड है तो वाई तैतालीस होना चाहिए यह पैतालीस होना चाहिए यह तैतालीस होना चाहिए है ना या फिर और कुछ भी माल सकते हैं कि लगाता संख हैं तो यह तैतालीस होनी चाहिए यह चोवालीस होनी चाहिए यह बयालीस होनी चाहिए है ना इतना दिमाग लगा रहे होंगे लेकिन Y औसर से जितना अधिक है Y औसर से X औसर से जितना अधिक है तो ये सब संख्या हैं जब आप मानेंगे तो X कभी देखिये अधिक हो गई हैं क्या आप सहमत है मेरी बास से कि कोई भी औसर अगर है तो उसके पहले की संख्या क्या औंसर से अधिक हो सकती है बताइए कुछ और लिए जिए इसकी जगह पर इमारी तैतालीस है चार चार का अंतर कर लिजे यह सेतालीस कर लिजे ऑदी है थर्टीनाइन कर लिए तो यहाँ पर भी देखें क्या औंसर अगर 43 है बताइए औसद तो 43 है गया गैप समान औसद अगर 43 है तो क्या X कभी भी औसद से उसके पहले की संख्या यानि औसद के पहले वारी संख्या औसद से अधिक हो सकती है क्या और Y औसद से उतना कम है वाई औस से उतना कम कैसे हो सकता है अब तहीं है लेंग्वज का खेल है और कुछ नहीं है इसका अंसर भी वही है और जेड का मान भी वही है जैसे एक्स वाई जड़ अगर हम 43 43 सबको मानें कि सारी सेंखें कितनी 43 तो एक्स औसस से मान लीजे बन अधिक है मान लीजे थोड़ देर के लिए कि बन अधिग है और Y औससस से उतना कम है माइनस एक गम है दोनों बराबर कम हैं बराबर अधिक हैं बताईए अगर मैं कहा हूं कि मैं किसी से 2 साल बढ़ा हूँ और किसी से 2 साल चोटा हूँ तो आप कहाँएंगे सर वो तो कटी आएगा तो कटी जाएगा बताइए तो यह जो है और यह जो है यह तो वही आएगा कोई डिफरेंस नहीं आएगा तो यहाँ पर जड़ का जो मान हो जाएगा वो 43 ही हो जाएगा option मिलेंगे आपको आप देखते समझाएंगे कि क्या answer होगा किसी में भी जितना कम होता है उतना अगर बढ़ा दिया जाता है तो वो नहीं कम रहता है नहीं बढ़ जाता है उसका deviation 0 हो जाता है बताइए तो यहाँ पर deviation अगर 0 हो गया तो जेट का मान भी तो 43 ही आएगा बुल जाके देखिए उसको screenshot लेजिए जेट का मान 43 ही आएगा शेव लैंग्वज का खेल है और कुछ नहीं बढ़ते हैं अपने अगले कोर्शन की तरफ जो कि आपके सामने यह रहा अब 15 लग प्राकृरिटिक संख्यां का मात 15 संख्यास का मात 15 अब बड़ी संख्या का अधिक्तम्य confirmed क्या होगा यह नंबर औ स्म अफ अब्जर्वेशन अपन नंबर ऑफ अब्जर्वेशन यह क्या होता है मीन होता है यानि कि दिए के प्रिणामों का योग बटे प्रिणामों की संख्या यह क्या होता है मीन होता है भई क्या होता है ठीक तो यहां पर आप एवरेज भी कर सकता है अगर कंसिल जो रहा हूं क्या है 13 पंदरा अलाला प्रक्रितिक संख्याओं का मात क्या है 13 है अगर मैं इनका स्वम निकालूं क्या निकालूं स्वम यानि की योब ठिक तो आप जानते हैं 15 गुड़े 13 यानि की 195 अब देखी माली यह संख्या है एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा इतनी संख्याओं है देख रही हैं आपको हां हलकी टेड़ी लिख दी कि सीधा कर देता है कि देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा यह कुल संख्या है सबसे बड़ी संख्या दूसरी सबसे बड़ी संख्या का मान पूछा गया है तो आप जानते हैं दूसरी सबसे बड़ी संख्या चौदवी संख्या होगी यानि कि फॉर्टीन नमबर होगा और आपको पंदरवी संख्या भी क्या है क्लियर नहीं है वताईए कोई वी टमडै आप जानते हैं प्राक्रितिक संख्या पा जो यूग होता है यूग क्या होता है एन फ्लस उन राइटू यहां एन फ्लस उन ऐ टू की जगहे पर अगर एन करदेते हैं तो भही क्या निकालाता है और सर निकालाता है तो N यहाँ पर आप जानते हैं तेरा गुड़े चौदा हो जाएगा बटे दो सत्य तेरा सत्य इक्यान रुए जो तेरा संख्या का जो योग आएगा अगर हम पहली तेरा संख्या का क्या निकाले योग निकाले संख्याओं का योग निकालने के लिए फॉर्मुला होता है तो पहली 13 संख्याओं का अगर योग कितना आ गया 91 और 15 संख्याओं का जो योग है वो 195 है तो आप जानते हैं 195 में जब हम 91 माइनस करेंगे तो 104 निकल गयाएगा अब जो यह 104 आएगा वो इन दोनों का योग होगा होगा कि नहीं होगा पताइए वो क्या होगा चौदवा और 15 नंबर होगा कि यहीं तरीका बताईए अगर दिया है तो कि अ क्या होना चाहिए फिफ्टी मन होना चाहिए बी और चाहिए तब ही 104 आए कि पॉस्टिबल एकी नहीं अब हम से पूछा गया था कि दूसरी सबसे बड़ी हुए तो वह क्या हो जाएगी फिफ्टी मन हो जाएगी वो क्या हो जाएगी 51 होगी और यही हमारा क्या है दोस्तों अंसर है हमने क्या किया आप लोग को मैं समझा दूँ फिर से 15 अलग अलग प्रकृतिक संख्याओं का average दिया था 13 दिया था तो हमने 15 संख्याओं का जो sum निकाला वो कितना आया 195 आया तो हमने जब लिखी 15 संख्याओं तो हमें पता चला कि जो 14 संख्याओं होगी वही सेकंड लास्ट नंबर होगी सेकंड हाइस्ट नंबर होगी तो हमने पहली 13 का योग निकाला तो 13 गुड़े 14 बटे दो यानि कि क्या आया 90 आया तेड़ा दिख रहा होगा आप लोंको नहीं कुसिस करिए हलकी राइटिंग बेकाहरा एज़ेश्ट करिए सवाल पर धान दीजिए मेरी महनद पर धान दीजिए और तरीके पर धान दीजिए तो 91 क्या आया हमारे पहली 13 संख्याओं का योग आया सम आया तो जब हमने योग से योग घटाया तो योग आया कौन से संख्या का योग आया 14th and 15th भाई 13 का योग अगर 95 का अगर 95 आया तो 14th और 15th का ही योग बचा 14 अब जब हमने इसको स्प्लिट किया दो नमबर में तो ये 51 निकला एक 53 निकला और कोई भी नमबर ऐसा नहीं है जिनको आप स्प्लिट कर सके आप चाहिए तो देख लिए 52 होगा 52 आप जानते हैं पॉसिबल ही नहीं है बिल्कुल भी अगर प्राकरितिक संख्या बोला गया है और 15 अलग अलग बोला गया है ये भी नहीं कि 15 अलगा तार प्राकरितिक संख्या बोला गया है तो क्यावन और तिरपन क्या हुए हमारे दो नमबर आए ऐसे ये क्या है 14 नमबर आए तो 14 थी हमारी सेकंड हाई अश्ट होगी तो आंसर क्या होगा 50 बन होगा यही सवाल का क्या था दोस्तों आंसर था समझ में आया नोट कर लिजे स्क्रीन सोड़ लिए इस सवाल एक सवाल और कर लिजे आपके सामने आपके स्क्रीन पर ये रहा हूँ कि देखिए अगला स्वाल 15 प्रेच्षणों का आउसत 18 यदि प्रेथम आठ प्रेच्षणों का आउसत 19 हो एवं अंतिमाट का आउसत 17 हो तो आठवी संक्या क्या होगी आगे आगने वाले जो कूर्सन से वह इसी टाइप के हैं यह भी एक टाइप है जो पेपर में पूछ स्सक्राइब प्रेच्षण करें नहीं अगमों टर राघंगे को ट्रेचा के हैं अप ञंगों नहीं को बताने का पूरा प्रेच्षण यहीं पर लिखा मिलेगाथ आपको अगली क्लास में इसे कोर्च्षां से हम दोनोग бок्less को स्टाइब देर Siad करेंगे तта के लिए आप क वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए अपने दोस्तों और जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं ताकि वो लोग भी हमारी ट्रिक्स होगरा जान सके उन्हें भी हेल्प हो सके मैथ में ठीक है बाकी मिलते हैं अगली ग्लास में इसी कोश्ण के साथ और इसी सा और मंग के साथ तब अटेकलित नमस्कार जैहिंट